नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। BJP ने चंडीगढ़ महापौर चुनाव में जीत हासिल करते हुए तीन शीर्ष पदों पर कब्जा बरकरार रखा है। BJP की इस जोरदार जीत को पहली बार साथ मिलकर चुनाव लड़ने वाली आम आदमी पार्टी और Congress के लिए बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। चंडीगढ़ BJP की इस जीत पर जहां पार्टी अध्यक्ष JP Nadda ने कार्यकर्ताओं को बधाई दी है, वहीं विपक्षी गठबंधन के नेता इस चुनाव परिणाम को अदालत में चुनौती देने की बात कर रहे हैं। हम आपको बता दें कि महापौर चुनाव में BJP उम्मीदवार मनोज सोनकर ने Congress समर्थित आम आदमी पार्टी के कुलदीप कुमार को हराकर जीत हासिल की है। मनोज सोनकर को 16 मत मिले, जबकि कुलदीप कुमार के पक्ष में 12 मत आए। 8 मतों को अवैध घोषित कर दिया गया। इसके अलावा BJP के उम्मीदवार कुलजीत संधू वरिष्ठ उप महापौर और राजेंद्र शर्मा उप महापौर पद के लिए निर्वाचित घोषित किए गए। हम आपको बता दें कि महापौर पद के लिए परिणाम घोषित होते ही विपक्षी गठबंधन इंडिया के दो दलों यानी आम आदमी पार्टी और Congress के पार्षदों ने चंडीगढ़ नगर निगम सदन में हंगामा किया और अगले चरण यानी वरिष्ठ उप महापौर और उप महापौर के पदों के चुनाव का बहिष्कार किया। विपक्षी पार्षदों ने आरोप लगाया कि चुनाव में मतपत्रों के साथ छेड़छाड़ की गई। हालांकि BJP ने इस आरोप को खारिज कर दिया। आम आदमी पार्टी के एक पार्षद ने कहा कि पार्टी पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाएगी। आप और Congress ने पीठासीन अधिकारी अनिल मसीह पर आरोप लगाया कि उन्होंने गिनती के दौरान मतपत्रों पर कुछ निशान बना दिए जिससे वे अवैध हो गए। उन्होंने तर्क दिया कि अमान्य मतपत्रों ने संतुलन को BJP उम्मीदवार के पक्ष में झुका दिया। वहीं Congress नेता पवन कुमार बंसल ने आरोप लगाया कि चंडीगढ़ महापौर चुनाव में BJP के पार्षद पीठासीन अधिकारी द्वारा लोकतंत्र की हत्या करने की सोची समझी साजिश के तहत बेधड़क छेड़छाड़ की आशंका सच साबित हुई है। उन्होंने दावा किया कि Congress और आप के एजेंट को मतपत्रों की जांच करने की अनुमति नहीं दी गई। उन्होंने आरोप लगाया कि पीठासीन अधिकारी ने आठ मतों को खारिज करने की घोषणा की और BJP उम्मीदवार को विजेता घोषित किया और चले गए। BJP सदस्य मेज की ओर दौड़े और मतपत्र फाड़ दिए। हम आपको बता दें कि चंडीगढ़ नगर निगम में 35 सदस्यीय सदन में BJP के 14 पार्षद हैं। पार्टी की चंडीगढ़ से सांसद किरण खेर के पास भी पदेन सदस्य के रूप में मतदान का अधिकार है। आम आदमी पार्टी के 13 और Congress के 7 पार्षद हैं। शिरोमणि अकाली दल का एक पार्षद है। हम आपको यही बता दें कि विपक्षी गठबंधन इंडिया में होने के बावजूद Congress और आम आदमी पार्टी पंजाब में लोकसभा चुनाव एक साथ मिलकर लड़ने के इच्छुक नहीं है, लेकिन वे पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी के रूप में कार्य करने वाले केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में महापौर का चुनाव एक साथ लड़ने पर सहमत हुए। चंडीगढ़ में गठबंधन के हिस्से के रूप में आम आदमी पार्टी ने महापौर पद के लिए चुनाव लड़ा, जबकि Congress ने दो अन्य पदों के लिए अपने उम्मीदवार उतारे थे। हम आपको बता दें कि सदन के पांच साल के कार्यकाल के दौरान हर साल तीन पदों के लिए चुनाव होते हैं। Congress ने 2022 और 2023 में मतदान में भाग नहीं लिया था, जिससे BJP की जीत हुई। महापौर पद का चुनाव गुप्त मतदान के जरिए होता है। इस वर्ष के चुनाव में यह पद अनुसूचित जाति वर्ग के उम्मीदवार के लिए आरक्षित था। उधर दिल्ली में आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने BJP पर धोखा देने का आरोप लगाया। केजरीवाल ने दिन दहाड़े की गई कथित धोखाधड़ी पर गंभीर चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि यदि ये लोग महापौर चुनाव में इस स्तर तक गिर सकते हैं तो वे राष्ट्रीय चुनाव में किसी भी हद तक जा सकते हैं।
आज से छिहत्तर साल पहले अहिंसा के पुजारी और शांति के पुजारी गांधी जी की हत्या की गई थी आज ही के दिन। और आज छिहत्तर साल के बाद आज ही के दिन उन्होंने जनतंत्र की, लोकतंत्र की हत्या की है। एक तरह से लोकतंत्र के लिए आज काला दिन है। जिस तरह से इन्होंने गुंडागर्दी करके, सरेआम बेईमानी करके और किस्मत से वो उनकी बेईमानी जो है वो वीडियो में कैप्चर हो गई, वो पूरा देश आज सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर देख रहा है कि किस तरह से इन्होंने वोटों की चोरी की है और इन्होंने ज़बरदस्ती चंडीगढ़ के अंदर अपना मेयर बनाया। इशू ये नहीं है कि मेयर किसका बनना चाहिए। चुनाव है, चुनाव में हार जीत तो लगी रहती है, कभी वो जीतते हैं कभी हम जीतते हैं। देश नहीं हारना चाहिए, देश जरूरी है। जनतंत्र नहीं हारना चाहिए, जनतंत्र जरूरी है। पार्टियां आती जाती रहती हैं, नेता आते जाते रहते हैं, मेयर आते जाते रहते हैं, मेयर इंपॉर्टेंट नहीं है। इशू आज ये नहीं है कि हमारा मेयर बनना था, हमारा मेयर नहीं बना। इशू नहीं है कि इंडिया गठबंधन को आज जीतना था, वो नहीं जीता। इशू है कि सरेआम दिन दहाड़े इन लोगों ने इतनी गुंडागर्दी और बेईमानी से आज चंडीगढ़ मेयर का चुनाव जीता है कि अगर इसको पूरे देश ने मिलकर नहीं रोका तो आने वाले समय के अंदर ये देश के लिए बहुत खतरनाक है।
हम आपको बता दें कि महापौर चुनाव के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। अधिकारियों ने कहा है कि नगर निगम भवन में चुनाव के दौरान कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए अर्धसैनिक बलों के साथ साथ लगभग 700 पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया था। वैसे मतदान मूल रूप से 18 जनवरी को होना था, लेकिन पीठासीन अधिकारी के बीमार पड़ने के बाद चंडीगढ़ प्रशासन ने इसे 6 फरवरी तक के लिए टाल दिया था। प्रशासन ने उस समय भी कहा था कि कानून व्यवस्था की स्थिति का आकलन करने के बाद चुनाव स्थगित कर दिया गया था। चुनाव टालने के प्रशासन के आदेश पर Congress और आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया था। कुलदीप कुमार ने चंडीगढ़ के उपायुक्त के चुनाव टालने के आदेश को उच्च न्यायालय में चुनौती दी थी। उच्च न्यायालय ने 24 जनवरी के अपने आदेश में चंडीगढ़ प्रशासन को 30 जनवरी को सुबह 10 बजे महापौर पद के लिए चुनाव कराने का निर्देश दिया था। अदालत ने चुनाव स्थगित करने के प्रशासन के 18 जनवरी के आदेश को अनुचित, अन्यायपूर्ण और मनमाना बताते हुए रद्द कर दिया था। उच्च न्यायालय ने यह भी निर्देश दिया था कि वोट डालने वाले आने के लिए पार्षदों के साथ किसी अन्य राज्य का कोई समर्थक या सुरक्षाकर्मी नहीं होगा। अदालत ने कहा था कि चंडीगढ़ पुलिस पार्षदों की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। पुलिस को यह सुनिश्चित करने के लिए भी कहा गया था कि चुनाव प्रक्रिया के दौरान या उसके बाद नगर निकाय परिसर में या उसके आसपास कोई हंगामा या अप्रिय घटना नहीं हो।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।